bodybuilding एक ऐसा खेल है जिसमें जिम और किचन दोनों में बहुत मेहनत और समर्पण की आवश्यकता होती है। इसमें शक्ति प्रशिक्षण, उचित पोषण और आराम के माध्यम से मांसपेशियों का निर्माण शामिल है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप वजन उठाते हैं और मसल्स बनाते हैं तो शरीर में क्या होता है? इस लेख में हम शरीर सौष्ठव के पीछे के विज्ञान पर करीब से नज़र डालेंगे। मांसपेशी विकास। जब आप वजन उठाते हैं तो आपकी मांसपेशियां माइक्रोट्रामा का अनुभव करती हैं, जो मांसपेशियों के तंतुओं में छोटे छोटे आंसू होते हैं। यह माइक्रोट्रामा मांसपेशियों की कोशिकाओं को उपग्रह कोशिकाओं को सक्रिय करने के लिए उत्तेजित करता है, जो मांसपेशियों की वृद्धि और मरम्मत के लिए जिम्मेदार हैं। ये कोशिकाएं मांसपेशियों के तंतुओं के साथ जुड़ जाती हैं, जिससे उनका आकार और शक्ति बढ़ जाती है। इस मांसपेशियों की वृद्धि को बढ़ावा देने के लिए आपके शरीर को प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन अमीनो एसिड से बना होता है, जो मांसपेशियों के ऊतकों के निर्माण खंड हैं। जब आप वजन उठाते हैं तो आप अपनी मांसपेशियों के तंतुओं में छोटे छोटे आंसू पैदा करते हैं और आपका शरीर उन तंतुओं की मरम्मत और पुनर्निर्माण के लिए प्रोटीन का उपयोग करता है, जिससे वे मजबूत और अधिक लचीले हो जाते हैं। हार्मोन। शरीर सौष्ठव आपके शरीर में हार्मोनल संतुलन को भी प्रभावित करता है। जब आप वजन उठाते हैं तो आपका शरीर टेस्टोस्टेरोन, ग्रोथ हार्मोन और इंसुलिन जैसा ग्रोथ फैक्टर एक आई जी एफ एक जैसे हार्मोन रिलीज करता है। ये हार्मोन मांसपेशियों की वृद्धि और मरम्मत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है जो मुख्य रूप से पुरुषों में अंडकोश और महिलाओं में अंडाशय में उत्पन्न होता है। यह पुरुष माध्यमिक यौन विशेषताओं के विकास के लिए जिम्मेदार है, जैसे मांसपेशियों में वृद्धि और हड्डियों का घनत्व। शरीर सौष्ठव में टेस्टोस्टेरोन अक्सर मांसपेशियों की वृद्धि और ताकत बढ़ाने के लिए एक प्रदर्शन बढ़ाने वाली दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है। ग्रोथ हार्मोन पिट्यूटरी ग्रंथि में उत्पन्न होता है और हड्डी और मांसपेशियों के विकास को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार होता है। यह क्षतिग्रस्त ऊतक की मरम्मत में भी शामिल है। तगड़े लोग विकास हार्मोन का उपयोग मांसपेशियों की वृद्धि और मरम्मत में सहायता के लिए पूरक के रूप में कर सकते हैं। आई जी एफ एक एक हार्मोन है जो लिवर में उत्पन्न होता है और संरचना में इंसुलिन के समान होता है। यह कोशिका वृद्धि और विभाजन को बढ़ावा देता है और मांसपेशियों की वृद्धि के नियमन में शामिल होता है। तगड़े लोग आई जी एफ एक का उपयोग मांसपेशियों की वृद्धि और रिकवरी को बढ़ाने के लिए एक पूरक के रूप में कर सकते हैं। न्यूट्रिशन। शरीर सौष्ठव के लिए उचित पोषण महत्वपूर्ण है। मांसपेशियों के निर्माण के लिए आपके शरीर को पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और स्वस्थ वसा की आवश्यकता होती है। प्रोटीन मांसपेशियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है, जबकि कार्बोहाइड्रेट आपके वर्कआउट के लिए ऊर्जा प्रदान करते हैं। स्वस्थ वसा जैसे ओमेगा माइनस तीन फैटी एसिड हार्मोन उत्पादन और समग्र स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण हैं। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के अलावा बॉडी बिल्डर्स को अपने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के सेवन पर भी ध्यान देना चाहिए। मांसपेशियों की वृद्धि और मरम्मत में विटामिन और खनिज महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उदाहरण के लिए, विटामिन डी हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है, जबकि जिंक प्रोटीन संश्लेषण में शामिल होता है। आराम और रिकवरी। जब शरीर सौष्ठव की बात आती है तो आराम और रिकवरी आपके वर्कआउट और पोषण के समान ही महत्वपूर्ण होते हैं।
जब आप वजन उठाते हैं तो आप अपनी मांसपेशियों में सूक्ष्म आघात पैदा करते हैं और आपके शरीर को उन तंतुओं की मरम्मत और पुनर्निर्माण के लिए समय चाहिए। यह आराम और पुनर्प्राप्ति के दौरान होता है कि आपकी मांसपेशियां बढ़ती हैं और मजबूत होती हैं। अंत में, शरीर सौष्ठव एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें मांसपेशियों की वृद्धि, हार्मोन, पोषण और आराम सहित कई कारक शामिल होते हैं। शरीर सौष्ठव के पीछे के विज्ञान को समझने से आपको अपने फिटनेस लक्ष्यों को प्राप्त करने और एक मजबूत, स्वस्थ शरीर बनाने में मदद मिल सकती है।